ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। नमो विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिनिति नामिने। नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। Srila Prabhupada की जय। कृष्ण कृपा मूर्ति श्रीमद एसी भक्ति वेदांत स्वामी prabhupada का जन्म 1896 में भारत के कलकत्ता नगर में हुआ था। Srila Prabhupada ने जुलाई 1966 में अंतर्राष्ट्रीय कृष्ण भावनामृत संघ की स्थापना की और अपने गुरु महाराज श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी के आदेश पर संपूर्ण विश्व में कृष्ण भावनामृत का प्रचार किया। Srila Prabhupada ने अपने कुशल मार्ग निर्देशन के कारण विश्व भर में सौ से भी अधिक मंदिरों का निर्माण किया और अपनी वृद्धावस्था की चिंता ना करते हुए परिव्राजक के रूप में विश्व के छह महाद्वीपों की चौदह बार परिक्रमा की। Srila Prabhupada ने 14 नवंबर 1977 को अपना भौतिक शरीर छोड़ दिया, परंतु आज भी वे अपने ग्रंथों के माध्यम से हमारे साथ हैं और हमारा मार्गदर्शन कर रहे हैं। Prabhupada जी ने सौ से भी अधिक ग्रंथों की रचना की। आपके द्वारा रचित ग्रंथ श्रीमद् भगवत गीता व श्रीमद् भागवतम के अध्ययन से हमें मनुष्य जीवन के उद्देश्य के बारे में पता चलता है। मनुष्य जीवन का उद्देश्य केवल आहार, निद्रा, भय व मैथुन करना नहीं है, वरन भगवान के साथ अपने विस्मृत संबंध को जानना है। Srila Prabhupada के ग्रंथ हमें अंधकार से उजाले की ओर लेकर आए हैं। मैं Srila Prabhupada जी को कोटि कोटि धन्यवाद करती हूँ। सिर्फ और सिर्फ prabhupada जी के कारण ही मैं अपनी वास्तविक स्थिति को समझ पाई हूँ। Thank you Srila Prabhupada. ऐसे ही आप अपनी कृपा सभी जीवों पर बनाए रखें। Hare Krishna.